नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Desi Tadka With Amita में। तो नवरात्रि चल रही है फ्रेंड्स, और नवरात्रि में हम वही रूटीन का और ऑयली खाते खाते बोर हो जाते हैं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बिल्कुल एक नई डिश जिसे हम बनाएंगे बहुत ही कम ऑयल में। तो चलिए मिलकर बनाते हैं। तो आज की हमारी डिश है समा के चावल और साबूदाने का dosa. बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले ले लिए हैं समा के चावल। ये मार्केट में इजीली अवेलेबल होते हैं। 1 कप लिए हैं साफ़ करके। और ये छोटा वाला साबूदाना है, ये भी मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है। तो इसको मैंने 1/4 कप ले लिया है साफ़ करके। और उसी के साथ मैंने लिया है हाफ़ कप दही, फ्रेश दही है ये। तो इनको हम ग्राइंडिंग जार में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। और इसमें मैं थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी क्योंकि ये बिना पानी डाले ग्राइंड नहीं होते। तो अब देखिए मैंने इसको एक बार ग्राइंड किया है तो ये थोड़ा दानेदार रह गया है, तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी क्योंकि थोड़ा सा इसका हमें, अ, फाइन पेस्ट चाहिए। तो इसको पानी ऐड करके मैं इसको एक बार और ग्राइंड कर लूँगी। देखिए एक बार और ग्राइंड करने पर मेरा पेस्ट ऐसा बन गया है, थोड़ा सा हल्का ये दानेदार ही रहता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको हम एक, अ, बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और साथ ही जो हमारा जार में बैटर रह जाता है उसमें पानी डालकर हम उसको भी इस बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद इसको हम 1 घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे ढककर। तो देखिए फ्रेंड्स, जब तक हमारा बैटर रेस्ट कर रहा है हम, अ, आलू स्टफिंग के लिए आलू रेडी कर लेते हैं। तो मैंने एक पैन ले लिया है, गरम कर लिया है, उसमें डाला है 1 से 1.5 चम्मच घी। आप ऑयल में भी बना सकते हैं। और जी जब घी हमारा गरम हो जाएगा तब मैं उसमें डालूँगी ये हाफ़ टी स्पून मस्टर्ड सीड्स या राई या सरसों के दाने हैं। आप अगर जीरा खाते हैं व्रत में तो हल्का सा इसमें जीरा भी डाल सकते हैं। और इसके बाद मैं डाल रही हूँ एक, अ, मिर्ची फाइनली चॉप की हुई। और अगर आप हल्दी खाते हैं, मसाले आप अपने अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर सकते हैं जो भी आप व्रत में खाते हैं। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ 2 boiled potato रफली मैश किए हुए। इनको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो हम व्रत में sendha namak खाते हैं यूजली, तो मैं वो ही डाल रही हूँ। और इसके बाद मैं डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून काली मिर्च। मिर्च को भी आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। और इसके बाद मैंने धनिया चॉप किया हुआ डाला है और इसे 2 मिनट के लिए हम कुक कर लेंगे फ्रेंड्स मीडियम फ्लेम पर।
तो देखिए दो मिनट हो गए हैं और इसके बाद मैं गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी। इसमें डालूँगी आधा नींबू का रस, क्योंकि हम व्रत में नॉर्मली खटाई नहीं खाते हैं। अगर आप खाते हैं तो आप डाल लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब देखिए मैंने मिक्स कर लिया है उसको और इधर हम फलिहारी चटनी तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक ग्राइंडिंग जार में दो हरी मिर्च डाली हैं, थोड़ा सा धनिया। ये तो आप अपने अकॉर्डिंग जितनी भी चटनी बना रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप Ingredients ले लीजिए। और इसमें मैं डाल रही हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वन टेबल स्पून मूँगफली, सिकी हुई मूँगफली का पाउडर है ये। मूँगफली को हम सेक लेंगे एक पैन में। और इसके बाद मैंने नमक ऐड किया है, sendha namak, और आधा नींबू का रस ऐड किया है। इसको हम थोड़ा सा पानी डाल के और ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी चटनी जो है, फलिहारी चटनी, वो एकदम रेडी है। तो ये हमारे आलू और चटनी रेडी हो गए। और इधर देखिए एक घंटा हो गया है, तो ये हमारा बैटर भी जो है इसने रेस्ट कर लिया है। और इसकी कंसिस्टेंसी आप देखिए बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए जो हम dosa बनाते हैं उसी के जैसी इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और अब इस समय पर आप चाहें तो इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा sendha namak इसमें ऐड कर रही हूँ। आप नहीं चाहते, आप कम नमक खाते हैं तो आप मत कीजिए। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे थोड़ा। तो फ्रेंड्स देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल डोसे वाली ही होती है, जैसा हम नॉर्मली dosa बनाते हैं। इधर मैंने एक तवा रख दिया है गैस पर और इसको हम थोड़ा सीज़न कर लेंगे ऑयल और पानी लगाकर। अगर आप नॉन स्टिक पे बना रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप ऑयल से ही कर लीजिए, लेकिन अगर आप लोहे के तवे पे बना रहे हैं तो उसको अच्छे से सीज़न करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपका dosa चिपक जाएगा। तो ये मेरा थोड़ा तवा रफ़ हो गया, इसलिए मैं इसको अच्छे से सीज़न कर ले रही हूँ। और इसको तवे को फ्रेंड्स हम एकदम हाई फ्लेम पर पहले गरम करते हैं, उसके बाद हम लो फ्लेम करते हैं जब उस धुआँ देने लगता है तवा, उसके बाद हम बैटर डालते हैं dosa बनाने के लिए। तो ये देखिए मैंने एक कलछी बैटर इस पर डाल दिया और उसको अच्छे से मैंने एक ही डायरेक्शन में घुमाकर ये अपना dosa तैयार कर लिया है। और अब इस पर मैं एक स्पून घी डालूँगी बीच में और साइड से, जिससे ये चिपके ना। तो अब इसको हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए सेक लेंगे। और देखिए दो मिनट बाद ये एकदम बढ़िया सिक्के रेडी है। इसका कलर और टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना प्यारा आया है, जैसा बिल्कुल नॉर्मल dosa होता है। अब इसके ऊपर हम स्टफिंग लगा देंगे, स्टफिंग फिल कर देंगे इसमें। और देखिए आपका dosa बिल्कुल बन के रेडी है। लेकिन फ्रेंड्स एक चीज़ याद रखिए, आप dosa medium to high flame पर ही सेकिए, तभी अच्छा सिकता है। और ये देखिए इसका कलर और टेक्सचर कितना प्यारा आया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स बन के रेडी है हमारे समा के चावल और साबूदाना का dosa, जो कि हम चटनी के साथ सर्व करेंगे। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए। और ये देखिए कितना अच्छा ये dosa बना है, क्रिस्पी बिल्कुल जैसे नॉर्मल dosa बनता है, और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। एक बार आप इस नवरात्रि में ज़रूर इसको ट्राई करिए। And thanks for watching friends.